जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का आप ही के YouTube channel ipaper classes में। आई होप सो दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को रेगुलर तरीके से कर रहे होंगे। तो guys one of the most और बिगेस्ट अपडेट मैं आप सभी को देने वाला हूँ किसके रिगार्डिंग, ARMY MES 2023 की वैकेंसी दोस्तों आप सभी की जारी हो चुकी है। एसएससी ने दोस्तों अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, ठीक है। तो इसके बारे में दोस्तों हम बात करने वाले हैं और अप्रोक्सीमेट दोस्तों आप सभी की 1200 वैकेंसी एसएससी ने जारी की है अभी, जो दोस्तों अंडर काफ़ी सारे डिपार्टमेंट है, बट दोस्तों उसमें आपकी MES की भी है और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की मैक्सिमम टू मैक्सिमम वैकेंसी दोस्तों एसएससी ने जारी की है, ठीक है। तो चलिए गाइस सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। और सेशन स्टार्ट करने से पहले जो भी बच्चे दोस्तों चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आपको आने वाली क्लासेस की अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहे, ठीक है। बात करेंगे दोस्तों सारा कुछ, ट्वेल्थ पास आप सभी की वैकेंसी होंगी, ठीक है, ऑल इंडिया वैकेंसी है, eligibility, age, syllabus, exam date सभी कुछ हम बात करने वाले हैं, ठीक है। एंड दोस्तों क्लासेस के बारे में बात करूं, ऑलरेडी दोस्तों आप सभी की MES की क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, जो आप सभी के दोस्तों एसएससी वाले एग्जाम को भी टारगेट करेंगी क्योंकि MES की वैकेंसी है। तो दोस्तों सिंपल सी बात है, आप सभी का सेम सेम पैटर्न रहने वाला है, ठीक है। तो चलिए गाइस सिलेक्शन से हम संपूर्ण जानकारी दोस्तों इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं लेकर चलता हूं दोस्तों, पहले आप सभी को एक नोटिफिकेशन दिखाना चाहूँगा मैं, ठीक है। ये दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस MES का ही दोस्तों नोटिफिकेशन है, Military Engineering Services का, 1 अगस्त 2023 का बच्चों एक नोटिस जारी किया गया गाइस। जो वैकेंसी हुई थी किसकी, 2022 में दोस्तों एक नोटिफिकेशन आया था एसएससी की तरफ से, जो MES के रिगार्डिंग था। किसकी वैकेंसी थी बच्चों, ये आप सभी की थी SSC stenographer grade C and D exam 2022 वाला। अब बच्चों SSC stenographer जो वैकेंसी निकलती है ना, वो MES के थ्रू निकलती है, ठीक है, आप सभी को पता है। और, और भी काफ़ी सारे डिपार्टमेंट बच्चों ऐड होते हैं, जैसे MES ऐड होता है। तो एसएससी ने दोस्तों अब 2023 में भी आप सभी का एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है किसका, स्टेनोग्राफर का, जिसमें दोस्तों MES की भी वैकेंसी है और अदर दोस्तों सॉरी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की भी वैकेंसी जारी कर दी गई है। अब दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन था, ये 2022 में जो वैकेंसी आई थी उसका नोटिफिकेशन 1 अगस्त 2023 को बच्चों जो स्टेनो सेकंड के लिए बच्चों जो सिलेक्ट होने वाले बच्चे हैं, जो एग्जाम दिया था जिन्होंने स्टेनो फर्स्ट का 2022 का बच्चों किसका Military Engineering Services का जो एसएससी के थ्रू आई थी ग्रुप सी और ग्रुप डी की, तो उसका बच्चों नोटिस जारी किया है अभी 2023 में 1 अगस्त को। तो दोस्तों उससे पहले आप सभी का एक और वैकेंसी जारी हो चुकी है, मैं आप सभी को लेकर चलता हूँ उसकी तरफ। तो कौन सी वैकेंसी है बच्चों, SSC stenographer 2023 वाली वैकेंसी भी बच्चों आ चुकी है आप सभी की, ठीक है, जिसमें दोस्तों आप सभी के काफ़ी सारे डिपार्टमेंट होने वाले हैं। तो चलिए गाइस सेशन को स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों जो वैकेंसी आई है 2023 में, इसकी बात करो दोस्तों, डेट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन आप सभी का 2/8/2023 है, यानी कि दोस्तों 2 अगस्त से आप सभी के फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं, आठ तेईस अगस्त तक दोस्तों इसकी लास्ट डेट रहने वाली है, ठीक है। आगे बात करें दोस्तों आपके, चलिए एग्जाम की बात करें बच्चों, अक्टूबर में शेड्यूल्ड है आप सभी का एग्जाम, हो सकता है एग्जाम के पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। चलिए दोस्तों बात करते हैं गाइस, आप सभी यहाँ पर चेक करेंगे यदि आप tentative vacancy, vacancy of stenographer group C की, तो दोस्तों सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में वैकेंसी है, central board of indirect tax and custom विभाग में वैकेंसी है। तो इसी तरीके से हर डिपार्टमेंट में बच्चों वैकेंसी निकाली गई हैं, जिसमें यदि आप चेक करेंगे बच्चों मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की भी वैकेंसी है, ठीक है। आगे बात करते हैं दोस्तों और भी आप सभी के काफ़ी सारे डिपार्टमेंट है, जैसे दोस्तों बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन आप सभी का, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत ही आता है, ठीक है।
आगे बात करते हैं दोस्तों, चलिए नीचे चलते हैं और दोस्तों वैकेंसी देख लेते हैं हम। तो इसमें MES की दोस्तों वैकेंसी आप सभी की कहाँ पर दिखाई देंगी, ज़्यादा वैकेंसी नहीं निकाली गई है, बट जितनी भी बच्चों आप सभी के लिए है, ये है M E S army H Q की, ठीक है। अब इसमें दोस्तों आप सभी देखेंगे तो केवल चार वैकेंसी निकाली गई हैं, ठीक है। बाकी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत दोस्तों काफ़ी सारी वैकेंसी हैं, सेम है बच्चों सारा कुछ, ठीक है ना। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत जो भी वैकेंसी आ रही है वो आप सभी की MES हो, चाहे दोस्तों बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे सीआरपीएफ हो, चाहे दोस्तों सीआईएसएफ हो, सारे के सारी वैकेंसी आप सभी की एक ही पैटर्न पर आ जाती है, ठीक है। तो आपको दोस्तों मेन टारगेट करना है, आप आर्मी की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों आप सभी इन ऑल एग्जाम्स को टारगेट कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आप नॉन टैग, सबसे पहली बात तो आप नॉन टैग के अंतर्गत आते हैं बच्चों, क्योंकि आप सीधा तैयारी कर रहे हैं इस किसके डिफेंस की, तो आप सभी दोस्तों हर एग्जाम को टारगेट करने की कोशिश किया करें जिसमें दोस्तों आप सभी का सिलेबस क्या हो आपके अंडर में आता हो, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ज़रूरी नहीं है आप एक पर टारगेट रहें, आपने दोस्तों जो सिलेबस आपको लगता है कि हमारे अंडर में है, हम इसको कवर कर सकते हैं, तो आप उस वैकेंसी को ज़रूर से टारगेट करने की कोशिश करना। तो दोस्तों जो भी बच्चे ऐसे हैं इस वैकेंसी को भरने जा रहे हैं, एसएससी जो स्टेनोग्राफर की वैकेंसी निकली है 2023 की, तो आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर दें और क्लासेस के लिए सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाए चैनल से, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं दोस्तों। अब इसके मैं सीधा आप सभी को लेकर चलूँगा किसके बारे में, नीचे ज़्यादा कुछ नहीं बताऊँगा। एज लिमिट बता देता हूँ दोस्तों आप सभी को क्या रहने वाली है, अट्ठारह से तीस साल के बीच में जो भी बच्चे हैं एक आठ दो हज़ार तेईस से एक आठ दो हज़ार तेईस से बच्चों काउंट होगी। जो भी एक आठ दो हज़ार तेईस से बाद में दोस्तों क्या है अट्ठारह साल पूरी कर चुके हैं या तीस साल से कम के हैं, वो बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। क्लियर। एज रिलैक्सेशन आप सभी चेक कर सकते हैं एज पर स्टैंडर्ड जो होता है बच्चों, क्या एस सी एस टी पाँच साल का, ओ बी सी का तीन साल का, और जो दोस्तों अनरिजर्व्ड फिजिकल हैंडीकैप है उनको दस साल का, ओ बी सी वाले फिजिकल हैंडीकैप है तेरह साल का, और एस सी एस टी वाले हैं पंद्रह साल का, ठीक है। एक्स सर्विस मैन वगैरह का भी जो भी स्टैंडर्ड रहता है वो आप सभी का दोस्तों इन्होंने मेंशन कर रखा है एसएससी की तरफ से। और एसएससी की एग्जाम फीस के बारे में दोस्तों आप सभी को पता ही होगा क्या रहती है दोस्तों, हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, क्लियर है ना। हंड्रेड रुपीज़ दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम वैकेंसी रहती, मैक्सिमम जो एग्जाम फीस रहती है बच्चों एसएससी की वो सेम ही रहती है। चलिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात कर लें, ये दोस्तों आप सभी के लिए जानना जरूरी हो जाता है कि कौन कौन बच्चा इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएगा। तो बात करो दोस्तों आप सभी के पास ट्वेल्थ पास होनी चाहिए किसी भी यानी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, ऑल इंडिया वैकेंसी है बच्चों, ठीक है। एंड आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, ओनली ट्वेल्थ पास आप सभी की इसमें मांगी गई है। और आप सभी के पास दोस्तों यदि I T I है स्टेनोग्राफर से तो और भी बेनिफिट है बच्चों, बट अदरवाइज दोस्तों आप सभी के पास केवल ट्वेल्थ पास इसमें चल सकता है, ठीक है। तो सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्म को अप्लाई करें, एसएससी की वैकेंसी है, बहुत ही बेस्ट वैकेंसी है, ठीक है। अब जो भी बच्चे ये सोच रहे हैं कि आर्मी MES की स्पेशल में वैकेंसी आएंगी तो दोस्तों उसके लिए आपको बहुत टाइम इंतजार करना पड़ सकता है, बट दोस्तों ये भी आपकी MES के थ्रू ही वैकेंसी आई है, दो हज़ार बाईस में भी आई थी, दो हज़ार तेईस में भी आई है और आगे भी आती रहेंगी, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, जो भी बच्चे आईटीआई वाले इंतजार कर रहे थे उनके लिए दोस्तों बेस्ट मौका है और सभी के लिए बेस्ट मौका है क्योंकि ट्वेल्थ पास वैकेंसी है बच्चों।
ठीक है। चलिए मैं आप सभी को दोस्तों सीधा सीधा आप लेकर चलता हूँ सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, आप सभी चेक कर सकते हैं सारा कुछ, और आप सभी ने चेक कर भी लिया होगा, ठीक है। इस जो आप सभी का दोस्तों स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है उसके बारे में बात करते हैं, इसमें क्या क्या आने वाला है बच्चों। तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग पचास नंबर की आएगी, पचास क्वेश्चन। जनरल अवेयरनेस पचास क्वेश्चन की आएगी, पचास नंबर, ठीक है, ठीक है। और इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन बच्चों सौ नंबर का। तो दोस्तों तीनों ही आप सभी के मेजर हो जाते हैं आपके लिए, ठीक है। इंग्लिश है और जीके है और रीजनिंग है, केवल तीन ही सब्जेक्ट दिए हैं। सबसे अच्छी बात तो ये है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि दस नंबर की इंग्लिश, दस नंबर का मैथ, दस नंबर का जीके, दस नंबर का कंप्यूटर, उसमें दोस्तों बहुत ही झमेला हो जाता है और थोड़ा सा दोस्तों कवर करना भारी होता है। अब आपके पास तीन टारगेट है, केवल इंग्लिश करनी है, जीके करनी है और रीजनिंग करनी है, ठीक है। और रीजनिंग और इंग्लिश दोस्तों आप सभी के पास स्कोरिंग सब्जेक्ट होंगे, आप इसमें अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं अगर आप दोस्तों तैयारी कर रहे हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। डीपली तैयारी कर रहे हैं तो मैं कहूँगा जीके में भी आप अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं अगर आप दोस्तों क्या दिलचस्पी के साथ पढ़ना चाहते हैं जीके को, तो इसमें भी दोस्तों आप सभी थर्टी के आसपास स्कोर कर सकते हैं, ठीक है, जो एवरेज बच्चा है। क्लियर है ना? I hope so clear. और टाइम ड्यूरेशन बच्चों आप सभी को दो घंटे का मिलने वाला है इस एग्जाम में, ठीक है। चालीस मिनट एक्स्ट्रा मिलेगी जो भी दोस्तों पैरा से बिलोंग करते हैं भाई, पैरा सिक्स और बी से, ए बी सी से, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग की बात करें बच्चों, आप सभी की नेगेटिव मार्किंग इसमें रहने वाली है वन थर्ड की, ठीक है, यानी कि जीरो पॉइंट थ्री थ्री की बच्चों इसमें नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। क्लियर है ना? तो थोड़ा सा बच्चों एक्यूरेसी को आप सभी को मेंटेन करके चलना है, क्योंकि दो सौ क्वेश्चन दोस्तों, एक तो सबसे पहली बात दो सौ क्वेश्चन दो एक सौ बीस मिनट में, ठीक है। बट हालांकि टाइम मैनेजमेंट हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, बट वन थर्ड को देखते हुए बच्चों आप सभी को थोड़ा सा एक्यूरेसी मेंटेन करनी पड़ेगी, ठीक है ना। Clear, I hope so clear है। तो दोस्तों बड़ी वैकेंसी है, इंडिकेटिव सिलेबस आप सभी यहाँ पर चेक कर सकते हैं गाइस। जनरल रीजनिंग की बात करो बच्चों, इसमें नॉन वर्बल और वर्बल पूरी है। एसएससी की जो रीजनिंग आती है बच्चों सेम रीजनिंग है, ठीक है। एंड आगे जनरल अवेयरनेस की बात करो बच्चों, इसमें स्टेटिक, करंट एंड आप सभी का दोस्तों जो आसपास की कंट्री है, करंट जो दोस्तों आपकी नेशनल है और इंटरनेशनल दोनों पढ़नी है आप सभी को, and history, geography, economic, polity and ये दोस्तों सारा कुछ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, साइंटिफिक रिसर्च, ये तो दोस्तों नॉर्मल है, ठीक है ना। क्लियर। चलिए एंड इंग्लिश की बात करूँ दोस्तों, इंग्लिश में आप सभी का क्या क्या रहने वाला है। अंडरस्टैंडिंग पावर होनी चाहिए आप सभी की इंग्लिश लैंग्वेज की, vocabulary, grammar, sentences, synonyms, antonyms and its correct uses आप सभी को आने चाहिए, एंड राइटिंग एबिलिटी आप सभी की अच्छी होनी चाहिए भाई। क्लियर है ना। स्टेनोग्राफर की स्किल टेस्ट के बच्चों बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो इसमें क्या रहने वाला है बच्चों आप सभी का स्किल टेस्ट के लिए जरा नीचे चेक करते हैं, इन्होंने पूरा मेंशन कर रखा है। तो आप देखेंगे बच्चों इंग्लिश की जो भी बच्चे ग्रुप डी, सबसे पहले ग्रुप डी की बात करते हैं, ग्रेड डी की बच्चों इंग्लिश में पचास मिनट मिलेंगी, ठीक है, क्लियर है बच्चों। आगे बात करते हैं हिंदी के लिए पैंसठ मिनट मिलेंगे जो ग्रेड डी के हैं, ग्रेड सी वालों को चालीस मिनट मिलेंगी किसमें, इंग्लिश में, और हिंदी में पचपन मिनट, ठीक है ना बच्चों। I hope so clear हो चुका है। तो कोई क्वेरी हो तो कमेंट करना ज़्यादा से ज़्यादा, जितना ज़्यादा हो सके। और जो भी बच्चे दोस्तों क्लासेस चाहते हैं ठीक है। फिर ऑफ कॉस्ट में गाइस आप एक ऐसा कंटेंट चाहते हैं जो आप सभी को एग्जाम में पार लगा सके तो कमेंट कर देना दोस्तों रीजनिंग और जीके के लिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों आप सभी की क्लास स्टार्ट करा दी जाएंगी। और कोई क्वेरी हो तो कमेंट करना। जो भी बच्चे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना एंड टेलीग्राम जो लिंक है बच्चों उसको भी ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में आप सभी का मेंशन कर रखा है, क्योंकि वहाँ पर ही आप सभी की क्लासेस की अपडेट, पीडीएफ वगैरह, ठीक है, ये सारा कुछ वहीं पर प्रोवाइड होता है। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आई होप सो दोस्तों आप समझ पाए होंगे कि आर्मी दोस्तों एमईएस की बात करूंगा इसके अंतर्गत जितनी भी वैकेंसी हैं वो आप सभी फिल कर सकते हैं, ठीक है। और मैं तो कहूँगा दोस्तों सभी बच्चे अप्लाई करें, किसके लिए, स्टेनोग्राफर के लिए, क्योंकि ट्वेल्थ पास वैकेंसी है और बहुत ही बेस्ट मौका है आप सभी के पास, ठीक है, क्लियर है ना। और दोस्तों बारह सौ वैकेंसी है भाई। और जैसी दोस्तों कोई बड़ी वैकेंसी आती है आर्मी एमईएस की तरफ से, जैसे की बात करूँ एमटीएस की, तो वो भी बच्चों एसएससी की तरफ से ही आएगी। आप ये ना सोचें कि एमईएस डायरेक्ट निकालेगा, एमईएस डायरेक्ट निकाल सकता है तो बच्चों केवल मेट की वैकेंसी निकाल सकता है, ठीक है, या स्टोर कीपर या बैरक स्टोर कीपर की इनकी वैकेंसी आ सकती है। बस जो एमटीएस जो आता है बच्चों वह ज़्यादातर एसएससी के थ्रू आएगा एंड आगे दोस्तों स्टेनोग्राफर वगैरह की वैकेंसी भी ज़्यादातर एसएससी के थ्रू आती है। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।